एक बार बीटू जंगल में जा रहा था अचानक भालू देखकर सास रोखकर जविन पर लेट गया भालू यह सब देखकर बीटू के पास आया और उसके कान में पूला अबे बच्चे भूख नहीं है ने तो तेरी सारी खुशियारी यही परूदा देता अबे मुर्क भालू छोड़ दे इस रक्षे को वरना बहुत बुरा होगा तो मुझे रोकेगी अभी बताता हूँ तुझे एले तेरे जैसे सैतान का जादू मेरे उपर नहीं पर सकता रूख अभी बताती हूँ तुझे अरे आज तुने मेरी जान बचाई इसका एहसान मैं कभी भी नहीं भूलूँगा लेकिन तुम कौन हो मैं अपने पापा की परी हूँ मैं भी अपने पापा का पारा हूँ पारा ये पारा क्या होता है अरे इसका मतलब मुझे देखते ही उनका पारा चड़ जाता है अरे क्या?